नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के लिए BPSC ने जारी किया exam calendar. सरकारी जमीन का रैयतीकरण होने पर जिम्मेदार CO पर होगी कार्रवाई। banking और finance क्षेत्र में career बनाने का बढ़िया मौका। मोदी सरकार के 9 साल पर लालू का तंज। सीएसके की सफलता पर सौरव गांगुली ने कही मजेदार बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के लिए BPSC ने जारी किया exam calendar. बीते दिन बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि BPSC के द्वारा शिक्षक नियुक्ति परीक्षा को लेकर संशोधित exam calendar जारी कर दिया गया है। बता दें कि जारी किए गए इस exam calendar में कुल तिरालीस परीक्षाओं के बारे में सूचना दी गई है, जिसमें सबसे बड़ी नियुक्ति शिक्षक नियुक्ति है। बता दें कि जारी किए गए नोटिफिकेशन से प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के कुल एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। मालूम हो कि इस परीक्षा की तिथि 19, 20, 26 और 27 अगस्त को निर्धारित की गई है। वहीं इस परीक्षा के बाद इसी साल 2023 के अंतिम महीने यानी नवंबर से लेकर दिसंबर के बीच रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। बता दें कि जारी किए गए इस कैलेंडर में कई अन्य परीक्षाएं भी शामिल की गई हैं, जिनमें उनहत्तरवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, बत्तीसवीं न्यायिक सेवा परीक्षा, सीडीपीओ, डीपीआरओ और प्रधान शिक्षक समेत कई परीक्षाएं शामिल हैं। Panchayat उपचुनाव में चौवालीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत पड़ा मतदान। बीते दिन बिहार के 300 प्रखंडों की पाँच सौ तिरानवे पंचायतों में 605 पदों के लिए मुखिया, Panchayat सदस्य व पंच के लिए मतदान की प्रक्रिया शांतिपूर्ण तरीके से खत्म हो गई, जिसमें कुल चौवालीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत लोगों के द्वारा मतदान किया गया। वहीं वोटों की गिनती अब 27 मई को सुबह 8 बजे से संबंधित प्रखंड मुख्यालयों पर की जाएगी। मालूम हो कि सभी पदों के लिए कड़ी सुरक्षा के बीच अलग अलग ईवीएम में वोट डाले गए। मालूम हो कि जिन जिलों में बीते दिन मतदान का कार्य खत्म किया गया है, उनमें सिवान, गया, मधुबनी, सारण, पूर्वी चंपारण, दरभंगा, नवादा, नालंदा, समस्तीपुर, गोपालगंज, वैशाली, मुजफ्फरपुर, कटिहार, भागलपुर, भोजपुर और बांका शामिल है। banking और finance क्षेत्र में career बनाने का बढ़िया मौका। अगर आप भी अपना career banking और finance क्षेत्र में बनाना चाहते हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। बता दें कि बिहार के गया के गया बोध गया रोड के किंदुई स्थित अवर प्रादेशिक नियोजनालय में 30 मई को एक दिवसीय रोजगार शिविर का आयोजन किया जा रहा है। मालूम हो कि इस रोजगार शिविर में विभिन्न पदों के लिए करीब ढाई सौ अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। मालूम हो कि इस रोजगार शिविर में नौकरी पाने के लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार के पास कस्टमर सर्विस ऑफिसर के लिए स्नातक के साथ डीसीए की डिग्री होना भी अनिवार्य है। इसके साथ ही इस भर्ती प्रक्रिया में कई पदों के लिए बारहवीं से ग्रेजुएट पास होना भी अनिवार्य है। इसके अलावा अभ्यर्थियों के पास बाइक और ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। ऐसे में इच्छुक और योग्य उम्मीदवार निःशुल्क तरीके से इस रोजगार शिविर में भाग ले सकते हैं।
राज्य के इस शहर में जल्द शुरू होगी Ola और Uber की सर्विस। बहुत जल्द ही अब बिहार के गया के लोगों को भी Ola और Uber की सर्विस लेने का मौका मिलेगा। बता दें कि बहुत जल्द ही गया में भी अब इस सर्विस की शुरुआत की जा रही है। मालूम हो कि यह फैसला एयरपोर्ट अथॉरिटी के द्वारा यात्रियों की परेशानी को देखते हुए लिया गया है। बता दें कि इस सर्विस को गया में शुरू करने के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी के द्वारा Ola और Uber के साथ एमओयू भी साइन कर लिया गया है। अब इस उम्मीद की जा रही है कि कुछ दिनों में गया में भी लोगों को Ola और Uber की सर्विस मिलनी शुरू हो जाएगी। इस बारे में एयरपोर्ट के डायरेक्टर बंगजीत शाह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि मलमास और पितृपक्ष आने वाला है, जिसमें बड़ी संख्या में पर्यटक गया आते हैं। ऐसे में सर्विस का लाभ शहर में आने वाले लोगों और पर्यटकों को मिलेगा। summer camp में शिक्षा सेवक और जीविका के संसाधन सेवी पढ़ाएंगे बच्चों को। एक जून से राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में गर्मी की छुट्टी होने वाली है। ऐसे में गर्मी छुट्टी के दौरान सरकारी स्कूलों में बच्चों के लिए summer camp आयोजित किए जा रहे हैं, जिसके लिए छब्बीस हजार पाँच सौ सत्ताईस शिक्षा सेवक और तीस हजार जीविका संसाधन सेवी को वॉलंटियर बनाया गया है। इसके साथ ही एनसीसी के दो हजार कैंडिडेट्स, प्रथम के तीस हजार डायट के दो हजार शिक्षार्थी के साथ कई और एनजीओ के लोग वॉलंटियर रहेंगे। मालूम हो कि बच्चों को गणित व भाषा का पाठ पढ़ाने का काम करेंगे। बता दें कि इन सभी वॉलंटियर को ट्रेन करने के लिए मास्टर ट्रेनर भी तैयार किए गए हैं, जो 30 मई तक सभी वॉलंटियर को ट्रेन करने का काम करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कैंप का आयोजन कक्षा छह और कक्षा सात के बच्चों के लिए किया गया है, ताकि उनके भाषा और गणित में सुधार हो सके और उनकी रुचि बढ़ सके। पटना के सरकारी स्कूलों में बनेंगे स्मार्ट क्लास। बीते दिन जिला खनिज फाउंडेशन न्यास परिषद की बैठक में पटना के डीएम सह जिला खनिज फाउंडेशन के अध्यक्ष डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा निर्देश देते हुए कहा गया है कि जिला खनिज फाउंडेशन में प्राप्त राशि का अधिक से अधिक हिस्सा स्कूलों व आंगनबाड़ी के सुदृढ़ीकरण के कार्यों में खर्च किया जाए। इसके साथ उन्होंने कहा कि स्कूलों में गुणवत्ता वाले बेंच व desk, smart classroom, digital learning board, शौचालय व पेयजल की व्यवस्था समेत सभी कार्यों को करने का निर्देश दिया गया है। इसके अलावा कस्तूरबा गांधी विद्यालय में ओपन जिम सहित अन्य आवश्यकता अनुसार सुविधा उपलब्ध करवाई जाए। बालिका विद्यालय में सैनिटरी पैड मशीन को लगवाया जाए। रेन वाटर हार्वेस्टिंग का प्रबंध किया जाए। आंगनबाड़ी में चिल्ड्रन पार्क, प्ले स्कूल, खिलौना समेत सभी चीजें उपलब्ध करवाई जाए। सरकारी जमीन पर रैयतीकरण होने पर जिम्मेदार CO पर होगी कार्रवाई। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा के द्वारा निर्देश देते हुए कहा गया है कि भूमि सर्वे में बिहार सरकार का पक्ष ठीक से नहीं रखने या सरकारी जमीन के रैयतीकरण होने पर जिम्मेदार CO पर कार्रवाई की जाएगी, जिसके तहत CO को निलंबित किया जा सकता है या फिर जरूरत पड़ने पर CO पर विभागीय कार्रवाई भी की जा सकती है। इसके साथ उन्होंने यह भी कहा है कि इकतीस जुलाई तक पच्चीस सौ से कम खसरा वाले सभी मौजों के प्रारूप प्रकाशन का काम संपन्न करने सहित नक्शा उपलब्ध करवाने का सख्त निर्देश दिया गया है। इसके अलावा अपर मुख्य सचिव के द्वारा निर्देश दिया गया है कि सभी आपत्ति को भूमि सर्वेक्षण के वेबसाइट पर एक हफ्ते में अपलोड किया जाए।
NIT Patna ने PhD के लिए जारी किया नोटिफिकेशन। अगर आप भी NIT Patna यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से PhD करने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि NIT Patna की ओर से ऑड सेमेस्टर यानी कि जुलाई दिसंबर 2023 में नामांकन के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ऐसे में PhD करने के इच्छुक उम्मीदवार 27 जून तक NIT Patna के आधिकारिक वेबसाइट www.nitp.ac.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस आवेदन के जरिए कुल 113 सीटों पर बच्चों का एडमिशन लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप आवेदन करते हैं तो आवेदन जमा करने के बाद आवेदक को आवेदन पत्र डाउनलोड कर रखना होगा ताकि भविष्य में इसका उपयोग किया जा सके। यूपीएससी 2022 में चौवालीसवें रैंक को लेकर बिहार के तुषार का बड़ा आरोप। यूपीएससी 2022 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, लेकिन इसके परिणाम में चौवालीसवें रैंक पर एक नाम के अभ्यर्थी को लेकर थोड़ी असमंजस की स्थिति बनी हुई है। बता दें कि अब इसी मामले को लेकर कैमूर जिले के मोहनिया अनुमंडल में अवर निर्वाचन पदाधिकारी के रूप में पदस्थापित सब बिहार के भागलपुर जिले के रहने वाले तुषार कुमार को एक ओर जहाँ सभी के द्वारा बधाई दी जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर हरियाणा के रेवाड़ी जिले के रहने वाले तुषार कुमार के द्वारा एक बड़ा दावा ठोका गया है। उनका कहना है कि चौवालीसवें रैंक पर जिस तुषार का नाम है वह बिहार के भागलपुर वाले तुषार का नहीं बल्कि उनका है। वहीं बिहार के तुषार के द्वारा दावा करते हुए यह कहा गया है कि रेवाड़ी के तुषार कुमार का एडमिट कार्ड फर्जी है, इसलिए वह कहीं भी शिकायत करे उसका कोई फायदा नहीं होगा। मोदी सरकार के 9 साल पर लालू का तंज। एक तरफ जहां मोदी सरकार के 9 साल पूरे होने पर बीजेपी के द्वारा जमकर तैयारियां की जा रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर आरजेडी समर्थकों के द्वारा पोस्टर के जरिए केंद्र सरकार पर तंज कसा जा रहा है। बता दें कि आरजेडी की ओर से एक पोस्टर जारी किया गया है जिस पर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की फोटो लगी हुई है और बीजेपी पर तंज कसते हुए लिखा गया है कि एक ऐसा भौकाल है, देश में अघोषित आपातकाल है। इसके साथ ही पोस्टर में यह लिखा गया है कि मोदी सरकार के द्वारा एयर इंडिया समेत कई सरकारी कंपनियों को बेच दिया गया है। इसके साथ ही इस पोस्टर में इक्कीस कंपनियों की लिस्ट भी दी गई है जिसे आरजेडी के अनुसार केंद्र सरकार के द्वारा बेचा जा रहा है। वहीं आरजेडी इस पोस्टर के जरिए सवाल पूछते हुए लिखती है कि तेरा इरादा क्या है, साल में दो करोड़ नौकरी देने का वादा किया था, लेकिन क्या इन बच्चों से पकौड़े तलवाने का इरादा है। बता दें कि इस पोस्टर में तेजस्वी यादव, निराला यादव, ओम प्रकाश चौटाला और अरुण भाई की भी तस्वीर देखने को मिल रही है। संसद भवन के विरोध पर आरसीपी सिंह का बयान। इन दिनों पूरे देश में 28 मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा नए संसद भवन के उद्घाटन को लेकर राजनीतिक गरमाई हुई है। देश भर के तमाम विपक्षी दल के द्वारा लगातार बयानबाजी की जा रही है। इसी कड़ी में अब कुछ दिन पहले बीजेपी में शामिल हुए आरसीपी सिंह के द्वारा इस मुद्दे को लेकर अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि विपक्ष को यह देखना चाहिए कि यह काम कितनी तेजी से पूरा किया गया है, वरना इससे पहले तो काम लटका रहता। पहले भवन की आधारशिला रखने के बाद भवन के निर्माण में वर्षों लग जाते थे, लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि पीएम मोदी ने नए संसद भवन की आधारशिला भी रखी और अब इसका उद्घाटन भी होने जा रहा है। इसलिए मैं अपील करता हूं कि छोटी चीजों में मत लड़िए, और अगर ऐसे पढ़िएगा तो इसका मतलब तो यही हुआ कि बिहार जो किए वो भी गलत था। अगर नए संसद भवन का उद्घाटन राष्ट्रपति से करवाया जाना चाहिए तो कुछ दिन पहले बिहार विधानसभा में हुए कार्यक्रम का उद्घाटन भी राज्यपाल से करवाया जाना चाहिए था, लेकिन ये लोग बस भारी बात करते हैं। देश में लोकतंत्र है, इसमें विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका है।
तेज प्रताप यादव ने काजोल के साथ खिंचवाई तस्वीर। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और बिहार के वन व पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव आए दिन किसी न किसी कारण से सभी के बीच चर्चा का विषय बने रहते हैं। बता दें कि एक बार फिर वो चर्चा में आ गए हैं, लेकिन इस बार वो अपने किसी बातों को लेकर नहीं बल्कि बॉलीवुड एक्ट्रेस काजोल के साथ तस्वीर खिंचवाने को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं। दरअसल तेज प्रताप यादव के द्वारा अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया गया है, जिसमें वो काजोल के पुतले के साथ तस्वीर खिंचवाते नजर आ रहे हैं। बता दें कि उन्होंने यह तस्वीर पटना में एक जगह लगे काजोल के पुतले के साथ खिंचवाई है। इस दौरान तेज प्रताप यादव काली टी शर्ट, जींस और चश्मा लगाए नजर आ रहे हैं। 27 मई से क्रिकेट लीग का शानदार आगाज। समिति के अध्यक्ष राजेश कुमार और सदस्य रहबर आबदीन के द्वारा संयुक्त रूप से दी गई जानकारी के अनुसार बिहार क्रिकेट एसोसिएशन के द्वारा बिहार की राजधानी पटना के जगजीवन स्टेडियम में 27 मई यानी कि कल से पटना जिला में क्रिकेट संचालन के लिए गठित सदर समिति द्वारा पटना जिला जूनियर डिवीजन क्रिकेट लीग का शानदार आगाज होने वाला है। उन्होंने बताया कि यह लीग गर्मी को देखते हुए थोड़ी देर से शुरू की जा रही है। वहीं इस लीग का उद्घाटन कदम कुआं सीसी बनाम अलायंस सीसी के बीच खेले गए मुकाबले से होने वाला है। बता दें कि इस लीग में विशिष्ट मुख्य अतिथि के रूप में बीसीए के जीएम ऑपरेशन सुनील कुमार सिंह शामिल होने वाले हैं। वहीं इस लीग का उद्घाटन बतौर मुख्य अतिथि लक्ष्य इजीटेक एलएलपी के निदेशक सीएच सूर्यनारायण राजू के द्वारा किया जाएगा। सीएसके की सफलता पर सौरव गांगुली ने कही मजेदार बात। चेन्नई सुपर किंग्स, जिसकी अगुवाई महेंद्र सिंह धोनी के द्वारा किया जा रहा है, उसने एक बार फिर IPL के फाइनल में जगह बना ली है। बता दें कि दसवीं बार होगा जब सीएसके फाइनल में पहुंची है। मालूम हो कि चेन्नई ने गुजरात टाइटंस को 15 रनों से मात देकर फाइनल में अपनी जगह बनाई है। वहीं अब भारत के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली के द्वारा महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी को लेकर एक शानदार बात कही गई। उन्होंने कहा कि सीजन में धोनी की कप्तानी शानदार रही है। चेन्नई सुपर किंग्स ने दिखाया है कि कैसे बड़े मैच जीतते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस सीजन में सीएसके पॉइंट्स टेबल पर दूसरे स्थान पर रहा। लीग में खेले चौदह मैचों में टीम ने सत्रह पॉइंट्स हासिल किया। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अमित कुमार, उमेश ऋषिदेव, नोनू गोलू कुमार, आदित्य कुमार, अनवर करीम खान, अभिषेक पोद्दार, रंजीत मिश्रा, नौशद अंसारी, कुमार कुमारी संजना, राजकिशोर महतो, मुकेश कुमार, शंकर मुखिया, वैद्यनाथ ठाकुर, सुरेंद्र कुमार, त्रिलोक कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, राज्य के सरकारी स्कूलों में लगाए जाने वाले summer camp से बच्चों को क्या लाभ मिलेगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं।
आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।